नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अमित और आप देख रहे हैं knowledge Knorr. दोस्तों, मेरे एक बार ने जानना चाहा है कि रेलवे में mansoon time table क्या होता है और रेलवे इसका Use क्यों करती है। तो दोस्तों, आज के इस video में हम इसी के बारे में डिस्कस करेंगे और समझने की कोशिश करेंगे कि रेलवे में mansoon time table क्या होता है। तो दोस्तों, रेलवे में mansoon time table क्या होता है, इस बात को समझने से पहले आपको रेलवे के टाइम टेबल के बारे में जानना होगा। जितनी भी ट्रेनें भारतीय रेलवे में चलती हैं, सबका एक पर्टिकुलर Time Table होता है कि कितने बजे से वह अपने जो है सोर्स से चलेंगी और कितने बजे तक पहुंचेंगी। दोस्तों, होता क्या है कि इन Time Table को इस प्रकार से डिसाइड किया जाता है कि वह जितनी भी इस बीच में स्टेशन पर रुकेंगी उतने टाइम को मार्जिन देकर उसे बनाया जाता है ताकि ट्रेनें यहाँ पर लेट ना हो। और अगर ट्रेनें लेट होती भी हैं तो लास्ट स्टेशन पर एक slack time दिया जाता है जिसमें ये जो है Time Table मैनेज हो जाता है। लेकिन दोस्तों, अगर हम बात करें मानसून के टाइम में तो कुछ एरिया ऐसे हैं जहां पर इतनी अधिक मानसून होती है कि वहां पर ट्रेनों को लेट होना जायज़ हो जाता है। यानी कि ट्रेनें इतनी अधिक लेट हो जाती हैं चलने में, उसके रास्ते में अगर बारिश वगैरह ज़्यादा होगी तो वहाँ पर वो Time Table पूरी तरह से बिगड़ जाता है। तो इन्हीं चीज़ों को देखते हुए konkan railway के द्वारा मानसून में Time Table एक अलग प्रकार से ट्रेनों के लिए बनाया जाता है। तो मानसून के दौरान ट्रेन की सेवाओं के या फिर उसके पैटर्न में बदलाव जो किया जाता है उसी को mansoon time table बोला जाता है। दोस्तों, मानसून के दौरान जो है ये Time Table जो बनाया जाएगा, चूँकि इस समय ट्रेनों की रफ्तार कम हो जाती है इसलिए उन्हें ज़्यादा समय दिया जाता है अपनी यात्रा को पूरी करने के लिए। जो नॉर्मल जो है डे, डे में ट्रेनों का Time Table होता है उससे अधिक समय यहाँ पर देकर और इस Time Table को बनाया जाता है। konkan railway की बात करें तो mansoon time table के तहत कुछ ट्रेनों की रूट, उनकी फ्रीक्वेंसी और उनके टाइम में बदलाव किया जाता है। तो दोस्तों, ये mansoon time table में जो जो चीज़ें की जाती है उसमें है कि mansoon time table के तहत konkan railway से जितनी ट्रेनें संचालित होती हैं उनके जो है कि कब से कब ये चलेंगी, इनके टाइम में क्या चेंजेस हुआ है, ये सारी जानकारी एनटीएस के माध्यम से यात्रियों को दी जाती है। इसमें अधिक टाइम देकर ट्रेनों को चलाया जाता है। साथ ही साथ इनके पैटर्न के बारे में बताया जाता है कि कौन ट्रेनें किस जगह पर कितनी देर के लिए रुकेंगी, चूँकि वहाँ पर जो है बारिश कम है या ज़्यादा है इसका आइडिया नहीं होता है, तो ये पहले से ही डिसाइड किया जाता है। तो दोस्तों, ये जो है konkan railway और ख़ासकर उन एरिया में जहाँ पर बारिश वगैरह अधिक होती है उसी को ध्यान में रखते हुए रेलवे के द्वारा ही बनाया जाता है। तो उम्मीद करते हैं आपको चीज़ समझ में आई होगी कि रेलवे mansoon time table क्या होता है और रेलवे इसका Use क्यों करती है। सो इस video में बस इतना ही, मिलते हैं एक दूसरे video में, तब तक के लिए धन्यवाद।